स्वागते दोस्तों आप सुभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 7S या फिर किसी भी शाओं में मुबाइल में यदि आपका होट स्पोट और वाइफाई काम नहीं कर रहा है और इसमें connect कर निकले आपको problem आ रहा है तो कैसे आप इसे fix कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाईए और इस वीडियो को एक like अभी के अभी कर देजेगा तो दोस्तों यहां पे देखिए यदि हम बात करें तो शाओमी मुबाइल में हमारे किसी भी मॉडल के शाओमी मुबाइल में हमें बहुत सारे वाइफाई और होट्सपोट के regarding हमें problem आता है या फिर के लिए होट्सपोट हम जब on करते यहां पे दूसरे device में connected नहीं हो पाता है ठीक है और यहां पे और भी बहुत सारे जो हमें problem शो होता है तो इसे हम कैसे fix कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा step by step बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और साथ ही साथ दोस्तों हमारे चैनल को subscribe कर लिजएगा ठीक है यहां पे में दोस्तों कम से कम आपको एक दो तीन चार पांच solution बताऊंगा पांच solution बताऊंगा जिसके मतल से आपका problem definitely solve होगा सबसे पहला solution है दोस्तों आप अपना mobile को एक बार restart कर लिजेगा switch off करके switch on कर लिजेगा और उसके बाद में दोस्तों आपका wifi और hotspot को एक बार connect करके देखिएगा काम करता है कि नहीं ठीक है कभी कभी mobile restart करने पर बहुत सारे problem solve हो जाता है problem solve हो जाता है तो सही बाते नहीं ह होता है कोई दिकत निये उसके बाद second step आपको अपना mobile का settings पर जाना है और यहां पर दोस्तों आपको ढूनना है आपको mobile में more पे चले जाएगा more पे चले जाने के बाद में आपको airplane mode को एक बार on कर देना है अभी airplane mode को ओन करने के बाद में आपका जो है network completely gaip हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको यहां पे network जो है दोबारा आपको airplane mode को off कर देना है अभी off करने के बाद में दोबारा आपका network completely आजाएगा ठीक है उसके बाद में दोस्तों एक बार hot spot और wifi को connect करके देखिए काम करता है कि नहीं काम कर जाता है सही बात है काम नहीं करता है more पे चले जाए more settings पे network setting reset पे चले जाएगे अभी यहां पे आप देख सकते है wifi आपका wifi जो कि hotspot भी wifi के अंदर में ही आता है ठीक है और आपका mobile data और bluetooth का option दिया गया आपको एकदम नीचे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा reset settings तो इसके उपर आपको click करना है और आपक यहां पे जो भी आपका password है वो आपको screen पे भर देना है तो यहां पे ok button पे click कर देना है तो आपका network settings has been reset तो आपका यहां पे wifi और hotspot का settings जो ही वो reset हो चुका है अभी दोस्तों जाकि आप अपना wifi को on कीजिए hotspot को on करके आप connect करने का try कीजिए आपका problem definitely solve हो जाना चाहिए ठीक है यह तीन करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाना चाहिए by any chance सीरी आपका problem फिर भी fix नहीं हो पा रहा है तब आप जो है settings पे चले जाए और एकदम नीचे चले आईए installed application पे चले जाईए installed apps पर और यहां पे आपको search करना है system launcher ठीक है तो चलिए यहां पे हम डूल लेते है system launcher SYSTM system launcher इसके ओपर क्लिक करके storage में चले जाए और clear data में click करके clear all data पे click करके ok करतीजे यह करने के बाद में दूस्तों आपको वापस जाना है वापस अले जाए और mobile को एक बार restart कर लिजेगा और check हीजे आपका wifi और hotspot काम करता है कि नहीं काम आपका definitely कर जाना चाहिए by any chance फिर भी आपका problem आ रहा है network और hotspot पे आपका bluetooth नहीं आपका hotspot और wifi पे तब आपको क्या करना है last option एक है दोस्तों आपको एक बार अपना mobile जो है about phone पे चले जाए और system update एक बार check किजे कभी कभी क्या आता है कि दोस्तों हम अपना mobile में system update आया हो रहता है आप देख सकते है यहां पर system के अंदर और यहां पर दोस्तों आप देख सकते है phone app lock और lock screen status bar काफी कुछ यहां पर आपका यहां पर आपको जो है update आया हुआ है तो यह आपको update कर लेना है ठीक है यह update नहीं करने पर भी हमें अपने network में wifi में hotspot में problem बहुत आता है तो यह update करने के बाद में दोस्तों आपका definitely problem जो है solve हो जाएगा दोस्तों उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा thanks for watching